अमृतराज, आपसे शुरू कर रहा हूं, अगर आपको आवाज आ रही है। आपको परमिशन किसने दी इस डॉक्यूमेंट्री को स्क्रीन करने की JNU के अंदर?
देखिए, यहाँ पे जब JNUSU कोई प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करता है उसके लिए कोई परमिशन का ज़रूरत नहीं होता है। हम स्टूडेंट यूनियन ऑफिस में ऑर्गेनाइज कर रहे थे और इससे पहले कई सारी डॉक्यूमेंट्री हमने ऑर्गेनाइज की है, जैसे राम के नाम, जिसको नेशनल अवार्ड मिला हुआ है।
नहीं, कई सारे, ठीक है, आप ये डॉक्यूमेंट्री क्यों स्क्रीन करना चाहते थे?
क्योंकि ये डॉक्यूमेंट्री इसलिए स्क्रीन करना चाहते थे कि जो देश का हक, जो गुजरात राइट जो हुआ था उसका हकीकत इस डॉक्यूमेंट्री में है और उसको हम लोग स्क्रीन कर रहे थे। अगर इसको आप देखें, इस डॉक्यूमेंट्री को बहुत सारे जो लोग,
गुजरात रॉयट का हकीकत इस डॉक्यूमेंट्री में, ये सर्टिफिकेट किसने दिया इस डॉक्यूमेंट्री को? गुजरात राइट का हकीकत सिर्फ बीबीसी बता सकता है, ये आपको किसने बताया?
किसी ने नहीं दिया। अगर कोई फिल्म बनता है सर, नहीं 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 नहीं, ये बीबीसी बताए या कोई इंडिया का कोई चैनल बताए, इससे कोई मतलब नहीं है। अगर कोई फिल्म बनी है तो उसको हम स्क्रीन कर सकते हैं।
नहीं, मतलब आप कुछ भी स्क्रीन कर देंगे, आप काउंसलर हैं, आप कुछ भी स्क्रीन कर देंगे।
इसमें कोई भारत सरकार ने बैन नहीं किया है।
मैं आपसे पूछ रहा हूं, आप ये जिम्मेदारी के साथ कह सकते हैं कि उसमें जो तथ्य, आप मुझे एक सेकंड अमृत राज, मेरी सवाल का जवाब दीजिए, उसमें जो बातें कही गई हैं वो 100% सच हैं, क्या आप ऐसा मानते हैं?
नहीं, इसमें कोई भारत सरकार ने बैन नहीं किया है। नहीं सर, वेट वेट वेट, एक सेकंड जी जी सर, हम एक फिल्म बनी है उसको हम दिखा रहे थे, वो सत्य है या असत्य है वो अलग बात है।
जिम्मेदारी से बात कीजिए, मुझे बताइए, मेरे सवाल का जवाब नहीं है अमृत राज। मैं आपसे क्या पूछ रहा हूं, मैं आपसे ये पूछ रहा हूं, जब देश के सुप्रीम कोर्ट में बनी एसआईटी ने इस पूरे मामले को खारिज कर दिया, तो आप उससे भी ऊपर जाकर इसकी स्क्रीनिंग कराकर आप ये मानते हैं कि बीबीसी जो बता रहा है वो सुप्रीम कोर्ट से भी ऊपर है और सुप्रीम कोर्ट से बड़ा सच बता रहा है वो?
एकदम जिम्मेदारी से बात कर रहे हैं जी, बिल्कुल। आप सर, बात यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का बात नहीं है, यहाँ पे एक फिल्म की बात है और फिल्म हम स्क्रीन करा रहे थे, ठीक है। वो हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी में हुआ, वो आज जामिया में हो रहा है, वही चीज़ पिछले दिनों JNU में हुआ था।
क्यों करा रहे थे, क्यों करा रहे हैं? मैं तो ये पूछ रहा हूं क्या सच है उसमें जो आप मानते हैं कि सच है?
एक फिल्म बनी है उसको हम दिखा रहे थे।
जिस बीबीसी पर आप भरोसा कर रहे हैं वो बीबीसी आईएसआईएस के समर्थन में प्रोग्राम चलाता है, आईएसआईएस की तारीफ करता है अपने प्रोग्राम में।
क्यों नहीं आपको? अच्छा, आप कैसे, नहीं सर,
आप उस बीबीसी की बात कर रहे हैं, मैं बीबीसी के ऊपर आपसे सवाल पूछ रहा हूं, आप बीबीसी के एजेंट हैं?
आपको कैसे पता है आईएसआई? आपको कैसे पता है? नहीं नहीं सर, यही बीबीसी, एक सेकंड सर, जब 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 मोदी जी जब गुजरात के सीएम थे, वो बीबीसी को इंटरव्यू देते थे।
मुझे जी
आप बताइए, क्या वो आईएसआई के समर्थन में थे क्या? बीबीसी एक ऑर्गेनाइजेशन है, न्यूज एजेंसी है, वो एक ने फिल्म बनाया है, उसको हम स्क्रीन कर रहे थे।
किसने बनाया? बीबीसी कौन है?
आप बताइए ना, क्या मोदी जी ने उनको इंटरव्यू नहीं दिया है?
बीबीसी कौन है?
क्या उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक सेकंड सर, तो इंडिया में वो, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, मोदी जी, सर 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 एक सेकंड सर,
आप बीबीसी का सर्टिफिकेट बांटते हैं? आप मुझे एक बात बताइए, आप बीबीसी का सर्टिफिकेट बांटते हैं? आप अमृतराज, कोई भी देश विरोधी फिल्म होगा उसकी जिसको सरकार बैन कर चुकी है, आप उसको स्क्रीन करेंगे?
सर एक सेकंड, बैन नहीं किए, आपको कैसे पता है बैन किए है? आपके पास कोई नोटिफिकेशन है क्या?
मैं तो आपसे सवाल पूछ रहा हूं, मैं तो आपसे सवाल पूछ रहा हूं, ठीक है।
आपके पास कोई नोटिफिकेशन नहीं है कि ये डॉक्यूमेंट्री या बीबीसी बंद है। सर अगर बीबीसी, एक सेकंड एक सेकंड, मैं आप पे सवाल कर रहा हूँ कि अगर बीबीसी बैन है तो इंडिया में जो हिंदुस्तान टाइम्स का ऑफिस है, ठीक है, हिंदुस्तान टाइम्स का ऑफिस है, वहाँ पे बीबीसी का ऑफिस है।
मैं ठीक है, एक सेकंड, नहीं आप मुझसे सवाल मत पूछिए, आप अपने आप से सवाल पूछिए। बीबीसी कहीं बैन नहीं है, ये आप कह रहे हैं ये ऐसी कोई ये कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं है, ठीक है। एक सेकंड अमृतराज, एक सेकंड, दीपक वोरा जी के पास जा रहा हूं, फॉर्मर डिप्लोमेट रह चुके हैं।
सर बीबीसी का ऑफिस कहाँ है? नहीं सर, बीबीसी का ऑफिस कहाँ पे है सर?
दीपक वोरा जी, एक ऐसी डॉक्यूमेंट्री के पीछे अंधश्रद्धा की तरह भागने लग जाना कि उस डॉक्यूमेंट्री में जो दिखाया वही सत्य है, बाकी सब कुछ झूठ है, आखिर ये कौन सा अब नया टूल किट है?
बीबीसी का ऑफिस कहाँ पे है? अरे सर फिर बीबीसी को बैन करिए ना इंडिया में, बीबीसी को बैन करिए।
अमृतराज एक सेकंड, मैं आ रहा हूं आपके पास, अभी मैं जब आऊंगा तब आप जवाब दे दीजिएगा। दीपक वोरा जी, हाँ अमृतराज एक सेकंड, हो गया, अभी हो गया, नहीं ठीक है, हाँ दीपक वोरा जी।
मैं समझ गया, एक सेकंड एक सेकंड, मेरा बात तो सुन लीजिए। आप बताइए बीबीसी इंडिया में बैन क्यों नहीं है फिर? आप बीबीसी को बैन कर दीजिए।
हूँ कि आपने मौका दिया है आपके शानदार चैनल पर शरीक होने का। मुझे बहुत अच्छा लगता है and you are one of our best anchors. आप जो आज बातचीत कर रहे हैं और हमारे बहुत से पॉलिटिकल लीडर्स हैं, मेरी ट्रेनिंग नहीं है कि पॉलिटिकल लीडर्स के साथ मैं डिस्कशन करूं इस टाइप के इशू पर एक अमेरिकन जर्नलिस्ट ने, जिनको मैं अच्छी तरह जानता हूं, उन्होंने मुझे एक मैसेज भेजा है, तो उसमें ये लिखा है कि अब ये ब्लस्टर और बुलशिट कॉर्पोरेशन, ये उनके शब्द है, मेरे नहीं है, बीबीसी ब्लस्टर और बुलशिट कॉर्पोरेशन आपके पीछे पड़ गई है।
जी।
अरे इनका क्या वजूद है, इसमें हकीकत बिल्कुल नहीं है। सर, गुजरात 2002 तो सिर्फ एक पेग है जिसके ऊपर इन्होंने मोदी साहब के अगेंस्ट अटैक किया है। ये फ्रस्ट्रेशन है, ये इलविल है, क्योंकि भारत आपका देश, मेरा देश, हमारे जो ये पॉलिटिकल लीडर सबका देश ब्रिटेन से कहीं निकल चुका।
जी
सर मुझे 2 मिनट दे, 1 मिनट और दे दीजिएगा। आप ये जानते हैं कि ब्रिटेन की छवि इस समय अगर 1 to 10 scale पे गिनी जाए तो वो 0 से भी कम है। आर्थिक ताकत खत्म हो गई है, मिलिट्री ताकत खत्म हो गई है, हर तरफ इस समय भारत का बोलबाला है। G20 के आप प्रेसिडेंट हैं, G77 जो विकासशील है उसमें है। ब्रिटेन को डर क्या है? और सर ये मैं स्पष्ट रूप आप सबसे बता रहा हूं, आप माफ करेंगे मुझे sir, United Nation Security Council जो है उसका एक्सपेंशन होना संभव नहीं है। उसके इतिहास में एक बार हुआ, एक देश को निकाल दिया ताइवान को, दूसरा आ गया चाइना। ब्रिटेन का जो नाइटमेयर है, खौफनाक सपना, वो चला जाएगा, भारत उसकी जगह आ जाएगा। तो जो कुछ हम कर सकते हैं भारत को नीचा दिखाने के लिए वो करें। और फाइनली सर, 3 अफ्रीकी देशों में वहां के प्रधानमंत्रियों का विशेष सलाहकार हूं, तीनों के लोगों ने हमसे कहा है, एम्बेसडर हमने सुना है इस बीबीसी डॉक्यूमेंट्री के बारे में, हम इसे देखेंगे नहीं, ये क्या बकवास करते हैं हमारे दोस्त के बारे में।
जी जी
सर फाइनली मैं एक रूरल एरिया में हूँ, मध्य प्रदेश में, पचौर में, वहां पर किसी ने नाम ही नहीं सुना बीबीसी का।
जी।
तो आप इंटेलेक्चुअल्स क्या डिस्कस कर रहे हैं सर?
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।